चीर के जमी को मैं उमीद बोता हूं मैं किसान हूँ चैन से कहां सोता हूं ये बात सच है कि देश के हर इंसान की भूग किसान अपने हल से जोत के पेट भरता है नमशकार कृषी दर्शन कारिक्रम में आपका स्वागत है आज का हमारा विशे है प्राकृतिक खेती इस विशे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्तित है नौनी विश्य विद्याले की वाइस चांसलर डॉक्टर राजीश्वर सिंग्चन देन सर आ प्राकृतिक खेती क्या है आज सचमुच में प्राकृतिक खेती एक देश का विशे बना है हमारा किसान जहां सत्तर प्रतिशत कुलावादी का सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा किसान है वहां इससे भी जो अवश्यक है जानना ये ज़रूरी है कि सत्तर प्रतिशत से उपर क जो किसान है और छोटा किसान है, मध्यम किसान है, जिसकी खेती बहुत छोटी है, इसलिए आज आज आवश्यकता है कि किसान अपनी आये कैसे बढ़ाए और किसान खेती पर कैसे टिक है, इसलिए प्राकरती खेती एक अलग मध्यम, अलग एक बिधी, जिसको शुरू में जीर से उसकी निर्वर्टा खत्ब करती है और नियुन्तम करती है यह वह खेती की बीदिया जहां किसी भी कैमिकल आदान का कोई केमिकल फर्टिलाइजर परसिसाइड का इसमें प्रयोग नहीं है मैं आप से ये चानना चाहूंगी कि जैसे हम कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं बड़ी तो मेरे दिमाग में ये बार बार आ रहा है कि प्रकृतिक खेती की अपनाने की हमें जरूरत क्यों बड़ी है सोनी का जी बिलकुल आज दुनिया से लेकर देश पर से लेकर यदि हम प्रदेश में आते हैं तो हम सब के सामने हमारा आम किसानी चर्चा करता है कि आने वाले समय में पानी कम हो रहा है जबकि हम खेती में बात करते हैं कि सबसे पहले हमें पानी चाहिए हमारी देश की लगों 33 प्रदिशत भूमी बंजर हो चुकी है कि माचल परदेश इससे अच्छोता नहीं है हमारे परदेश से लेकर देश भर में आज जितने भी हमारे खाद्या पदारत बजार में उपलब्द हैं उसमें पेस्टिसाइड रेजिजियों की मात्राइं बढ़ रही हैं जो स्वास्थे के लिए हमारे लिए नुकसान दाए गया पर्यावरन एक गंभीर समस्या बनता जा तो यदि अब जो हमारा 1960 के बाद हरित करांती आई उसके दुषपर नाम पर सामने आना शुरूँ गई तो कहां हरित करांती ने हमारी देश को फसलों पे हमारे खाद्यानों पे आतम निरभर किया परनतों जो उसके दुषपर नाम थे वो आजाना शुरूँ गई इसे शहर में नहीं भागेगा तो इसलिए आज प्राकृतिक खेती की आउश्चता है यह बहुत अपने अच्छी बात बताई कि हमें किसान की आई के बारे में भी सोचना है अपने स्वास्थे के बारे में भी सोचना है थोड़ा सा में यह जानना चाहूंगी आप से सोनिका जी जब किसान की बात आती है तो चाहे बैग्यानी कोई पददी देता है चाहे किसान की इनोवेश्यंस है किसान उसी पददी पर टिक हैगा जिसमें उसको लगता है कि मैं अपने परिवार की आज़िवी का इस खेंटी से कमा सकता हूँ तो जहां आप कन्वेंशनल फार्मिंग जिसको केमिकल फार्मिंग भी हम कहते हैं उसकी बात करेंगे तो बीज से लेकर क्रॉप की हर्वेस्टिंग तक हर चीज मार्केट डिवन हो गई है किसान को बीज बजार से ख्रिदना किसान को पानी चाहिए उसके लिए उसको बिजली चाहिए किसान को फटलाइजर चाहिए किसान को पेस्टिसाइड चाहिए ग्रोथ रेगुलेटर चाहिए तो इसका मतलब उसकी आमदनी का अधिक हिसा मार्केट में जा रहा है तो कहां से उसकी आमदना आएगी दूसरी भी थी जैवी कि आपने बात की आज आप देखेंगे कितने औरगनिक प्रोडक्ट के नाम से और औरगनिक इन्पुट के नाम से बिजार में उपलगत है तो किसान का जो कस्ट है जो किसान की समझ से आए उसको तो बिजार से ख्रीदना है और आज जो जिसको एक शबद भी अभी बहुत प्रयोग हो रहा है कि कमर्शिल आइजिशन आफ दौगनिक तो किसान को तो जैवी खेती और महंगी होगी केमिकल खेती से भी तो आज हमाँ आपका जो सत्तर प्रश्यत से उपर का चोटा किसान है जैवी खेती पे नहीं जा पाया आपने बहुत अच्छे बात बताई कि जो है इसका खर्च जादा जो जैवी खेती का है वो खर्च जादा है और प्रकृति खेती का नहीं है तो मैं यह आप से जानना चाहूंगी कि अगर प्रकृति खेती जिसान करना चाहता है तो वो कैसे करें देखे आज तो ये देशवर में कांदोलन का रूप ले चुका है प्रदेश के जो कृशी बिभाग है उसकी अधिकारी ब्लॉक स्थर पे बैठे हैं ब्लॉक स्थर पे BTM और ATM ब्लॉक टेक्नोलोजी मेनेजर और असिस्टन टेक्नोलोजी मेनेजर ये प्राकरती खेती पर ही लोगों के साथ किसानों के साथ मिलके काम कर रही है इसके साथ विशुब देला जिस विशुब देला से जो हमारा विशुब देला है उद्याने की विशुब देला Noni, Solan, Majusthit हम किसानों के लिए टینिंग का प्रोगाम करते है हमारे पास इसके मोडल्स हैं हम किसानों को Exposer Visits के लिए बलाते हैं युआ पने पास उनको दिखाते हैं और इसके स्वाए परदेश में ऐसे हाजारों हाजारों किसान ऐसे तियार हो गए हैं जिनके मौडल अपने खेत पे हैं तो किसान से किसान की भी एक चर्चा शुरू हो गई है नया किसान जो प्राकर्टिक खेती किसान करता है उसके मौडल फाप पे जाता है उसको देखता है उसे चर्चा करता है तो यह लग-लग माते में कि किसान प्राकृतिक खेती शुरुवात कर सकता है अब आपने बात की जैसे स्वैस्ते की भी बात की और आपने जैसे पानी के बारे में भी बताया कि शौटेज है तो मैं यह जाना चाहूंगी कि शुरुवात तो अब हमें कर दी प्राकृतिक खेती की लाब क्या है उसकी भी जानका देखिए एक जो कहावत है कि भूके भजन ना होए गुपाला चाहे परेवरन दोशित हो रहा है पानी खराब हो रहा है हमारे स्वस्थे पे नुकसान हो रहा है ये सब चीजों का सोचने का समय किसान को तब मिलेगा जब उसको पहले अर्थिकलाप होगा उसके घर का खर्चा उसका घर एक अच्छे घर की तरह खेती से चलेगा तो पहला तो यह कि उसकी आए कैसे बढ़े दूसरा हिमाचर प्रदेश का एक मैं चोटा सा डेटाप के सामने रखूँगा है दो हमारे सेब के जो बड़े जिले हैं जहां पर सेब का बड़े सतर पर उत्पादन होता है उन जिलों से एक अध्यन हुआ है उसमें 80% से उपर महिलाओं ने ये बताया है कि उसके सप्रे करने के बाद उल्टी आती है चक्कर आता है स्किन डिजिजिजी शुरू हो गई है बहुत सी कहानिया ऐसी आई जहां डॉक्टर्स ने किसानों को खेत में जाने से मना कर दिया कपड़े बदलने पड़ते हैं सप्रे करने के बाद भूख नहीं लगती है तो ये जो क्रॉनिक एफेक्ट्स हैं ये आज हिमाचल प्रदेश में आना शुरू हो गए है आज हिमाचल प्रदेश के कितने गाउं में जहां हम फ्रेश हौगी बात करते हैं महां कितनी बिमारी ये शुरू हो गई है तो इसका करण क्या हो सकता है अत्याधिक केट नाश्कों का फफूद नाश्कों का अग्रो केमिकल्स का प्रयोग अब लाप की बात आई तो जिसमें ने कहा कि जब तक उसकी आय नहीं बढ़ेगी तो जब हम प्राकरतिक खेती में जो सुबाश पाले जमीन को उसकी उर्वरा शक्ती बढ़ानी है चाहे किटों को रोकताम करनी है चाहे मल्टीपल फसलों को गाना है सब गाये के गोबर और गोमुतर से सबादान बनेंगे जो किट नाश्कों का प्रयोग करते थे हम उसकी जगा पे यहां पे जो डिकॉप्शन बनती हैं जो अ जी तो यह इसका लाब है तो सीधा सीधा जब वो बजार से कुछ नहीं खरीदेगा या मिनिममम खरीदेगा नियुमतम खरीदेगा तो उसकी आये में बृति होगी उसकी आये का भाग बन रहा है जी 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 बहुत अच्छी आपने बात बताई हमें जैसे आपने हिमाचल परदेश की बात की तो मेरे दिमाग में बार बार यह आ रहे कि हिमाचल परदेश में मैं आपसे यह जानना चाहूंगी कि कहां कहां पर जो है प्राकृतिक खेती होती है आपको सुन के अश्रे होगा कि हिमाचल परदेश की जो खेती है वो लगो 350-360 मीटर जो अल्टिटूड है स्मूद्य तल से जो जाई है वहां से लेकर जो हिकिम सबसे उंचा गाउं है चीचे वहां तक जो 400 मीटर की हाइट तक है सब खेत्रों में प्राकृतिक खेती शुरू होगी है अगर हम नौनी विश्व विद्याले की बात करें नौनी विश्व विद्याले है वो प्राक तो पहला काम तो है कि किसान को कैसे इसमें टेनिंग दी जाए और किसान को जो प्राकरती खेती के सही मौडल है वो खेत में कैसे दिखाए जाए वो हमारे पस मौडल उपलब्थ है अलग लग जो खेती जो प्रणालियां है चाहे सेबाधारी थो सबजी आधारी थो ये हमारे पास उपलब्द है किसान आते हैं, हम उनको उनको दिखाते हैं और वहां चर्चा करते हैं ये पहला हमारा तरीका काम करने का दूसरा अभी नौनी विश्ड याले को एक बड़ा काम मिला है देश भर के क्रिशिवी ग्यान के इंदरों के एक दाईतवा मिला है कि वो हर क्रिशिवी ग्यान के इंदर प्राकरती खेती पर काम करेगा किसानों के साथ तो नौनी विश्ड याले का जो दाईतवा है कि जितने भी क्रिशिवी ग्यान के इंदर है खासकर जो हिमालेन जोन के हैं जो जम्मो कश्मीर से लेकर अरुनाचल प्रदेश तक हैं इनके वेग्यानिकों को टेनिंग देना ताकि इनके वेग्यानिक टेनिंग लेंगे तो किशी वेग्यान के इंदरों में अपने अपनी जगह जाके फिर वो किसानों को टेनिंग और इसका जो लग-लग फसलों की उगाने की बिदी है जो package or practices जिसको कहते हैं वो भी शुब देलिया त्यार कर रहा है अब जो किसान जिनों ने जैविक खेती जो है chemical खेती शुरू कर दी थी अब वो प्राकृतिक खेती करना चाहते हैं तो वो प्राकृतिक खेती क्या एकदम कर सकते हैं या उसके लिए उनको कितना समय लगेगा थोड़ा से इसके बारे भी हमें बताईए देखी ये भी एक जैविक खेती का ना प्रचलीत होने का कारण रहा कि जो इस किसान को जैविक खेती करनी ते उसको बताया गया तो तीन साल तक उसकी जो फसल हो कमी आएगी तो तीन साल तक कौन किसान इंतिजार कर सकता है प्राकृति खेती में क्योंकि प्राकृति खेती एक विधी है ये विज्ञान है ये जहां परंपरिक ज्ञान है उसके साथ साथ ये एक आधुनिक विज्ञान भी है प्राकृति खेती में हम भूमी की जो प्रकृटियाँ हैं कैसे जिवानू बढ़ेगा क्योंकि भूमी को पने मता कहा तो प्रशन आता है मता क्यों कहा विदेशी भाषा में तो इसको एक भूमी का टुकड़ा है हमने इसको मांगा तो हमने ये माना कि ये एक जिवन्त भूमी है इसमें क्रोडों क्रोडों जिवानों काम करते है तो जब हम लगातार पेस्सिसाइड का चिड़काओ करते थे तो जिवानों मरता था तो जब जिवानों मरता था तो जो भूमी की प्रिक्रियाएं थी वो बंद होती थी केंचुवा ने काम करना बंद कर दिया केंचुवा उपर से नीचे जमीन में जाएगा तो टनल बनाएगा फिर उपर वापिस आएगा ऐसी अपनी जिन्दगी में वो हजारों हजारों टनल बनाता है वर्षा होती थी तो पानी उन टनल के माध्यम से जमीन में जाता था जब गर्मी होती थी तो कैपिलर रियक्शन से जिसको केशा करन शक्ति बोलते हैं उसे वो पानी उपर आता था जड़ों को प्लब्द हो जाता था वो बंद हुआ लगातार हमने फेटलाइजर का प्रयोग किया तो भूमी की जो निचली स्ता थी चार फूर्ट पांच फूर्ट के नीचे उसमें एक हार्ड लेयर बनना शुरू होगी उसमें उपर के भाको निचले भाको लग कर दे अब आप देखते होंगे वर्षा होती है दस मिलब में खुब पानी आएगा सड़कें भरेंगी नदी आएगी उसके आदे घंटे एक घंटे के बाद समानी स्थिती हो जाएगा तो ये धिरे धिरे प्रस्थिती आई जिस सवस्ता में पौदे को भोजन चाहिए और पौदा उस भोजन को उठाएगा तो ये प्रक्रियाएं इस भीती से शुरू होती तो धीरे धीरे फिर जमीन की जब प्रक्रियाएं शुरू हो गई और जमीन के उपर मूनो कल्चर से हटके हमने मल्टिपल कर चल पे गए आपको याद होगा या पुराना जब हम घरों में बात करते हैं अपने बज़र्गों से तीन फसले चार फसले पांच फसले एट टाइम होती थी यूरिया को हमने बदल दिया कोई भी दाल की फसल एक लगेगी दाल की फसल वाईयू मंडर से नाइटरोजन को खीचती है जमीन में छोड़ती है और दूसरे पौदे को प्लंद करवाती है तो यूरिया काम बंद कर दिया फस्पोर्स पॉटाश के लिए वेक्टिरिया की संख्याज जमीन में बढ़ना शुरू हुई तो पौदेनस को उठाना शुरू कर दिया यह बहुत ही महत्तपूर जानकारी आपने हमें दी कि किस तरीके से प्रकृतिक खेती जो है इतनी फाइदे मंद हैं और हमारे स्वास्ते के लिए भी और अगर हम लाब की बात करें तो उसके लिए भी जैसे आपने हिमाचल प्रदेश में भी हमने थोड़े देर पहले सेव की बात की जैसे कि जब लोग स्प्रे करते हैं तो जो है उनके अपने हेल्थ पे जो है इश्यू जाने शूरू हो गए है हिमाचल प्रदेश पे main किट पठंगों की बहुत ज़एधा जो जो किसान है वो उंत के बचाव के लिए किट नाशों का प्योग करता है तो इसके लिए प्रकृति केती में क्या कर सकता है किसान एक चुंकाने वाला अध्यानोगा है जिसमें परदेश में जो खाद्या पदारत हैं उसमें किट नाशक अफशेश बाकी देश वर के अफशेशों से ज़्यादा मिल रहे है इसका मतलब हमारा प्रियोग यहां पर ज़्यादा है और यह प्रियोग जहां पर हमें भोजन के मात्यम से जहाँ पर हमारे खाद्यक के मातियन से शरीर में जा रहा है वहाँ पर किसान की खर्चा भी बढ़ा रहा है On an average हिमाचल प्रदेश का जो सेव का बागबान है अच्छा वागबान जो है वह एक एकर यानि पांच बीगे पे लगवग एक लाक रुपए खर्च कर रहा है सिर्फ कि इतना श्कों पर खादो पर जो सबजी वाला है चाए ऑपसीजन है चाए मेंसीजन है वह 18,000 से 22,000 खर्च रहा है तो यदि आप उसकी डिपेंडेंसी को खतम करेंगे तो उसकी आये में जाएगा पहला है दूसरा उसके घर का बातर बाट उसके आसपास का बातर बाट बाट शुद रहेगा को छिड़काओं नहीं कर रहा है तो कम से जो डिप्ट से सांस से हम इनहेल कर रहे हैं हम हमारे बज़ुर्ग हमारे बच्चे उससे हो बच रहा है पानी दूशित नहीं हो रहा है क्योंकि केट नाशक जब हम छिड़काओं करते हैं तो एक या दो प्रतिशत पते पे रहता ह बाकी सब जमीन में जाता है जमीन से जाकि और भूजल में जाता है भूजल से हमारे घास में आता है हमारे अपने श्रीव में जाता है तो पशू के माद्यम से दूद के माद्यम से अलग लग तरीकों से हमारे श्रीव में जा रहा है तो हम स्वस्थे को भी ठीक कर रहे हैं, तीसरा एक और बड़ा भी शेव आपके सामने रखना चाहिए हो, अगर National Family Health Survey आप 2019 को पढ़ेंगे, तो बहुत सी महिना हैं हमारी आज अर्नेमिक आ रही है, कैल्शियम की डिफिसेंसी आ रही है, जिंक की डिफिसेंसी आ रही है, आई लेन बहुत ही अच्छा है, वातमन अच्छा है, लेंड्लिस नहीं है, तीन समय हम भोजन करने वाले लोग हैं, तो दिक्त है कहां नहीं, तो इसलिए हम प्रकरती खेती में नुन कल्चर से उखे, वहुत इंटेंसी डिकेशन नहीं है, जब देखेगा, तुछी समय में एठ कि इसके पीन के जाए है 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 जब देखेगा तो जमीन से जो पानी हो नमी है तो दूपरा जितना भी हम बल्टिक इसमें लागते हैं तो लगलग किसम का जो जिवानी है उसमें में का अशुर्ण अगला लाग क्या होगा किसान का जो रिस्क है तो मुनो कल्चर से हटके हम मुख्या फसल को 60 प्रिश्ट लाते हैं चाली प्रिश्ट में 3-4 फसल लगाते हैं तो किसान को किसी ना किसी एक तो लगलग समय में त्यार होंगी उनका राइपनिंग का टाइम लगलग होगा तो कि किसान को 30-35 दिन के बाद लगाने के बाद कुछ ना कुछ मिलना शुरू हो जाएगा तो उसकर इस कटेगा तो यह सा तीसरा जो मैंने स्टंटर्ड ग्रोथ की बात की नूट्रिशनल डेफिशनसी की बात की मल्टीपल फसलें लगाने से नूट्रिशनल क्रॉप किसान को मिल तो घर के लिए भी हो जो नूट्रिशनल डेफिशनसी आज हो रही है उसको भी पुरा कर रहा है जी बहुत ही अच्छा आपने बताया हमें अगर हम बात करने जो हमारा अंद आता है वो दिन रात मेहनत करता है कई बार क्या होता है बे मौसमी बारिश अत्यदिक बारिश उसका साथ नहीं देती तो किसान जो है वो निराश हो जाता है क्या प्रकृतिक खेती इन आपदाओं से बजा सकता है इनसान को लिए जो खेती बिदी है ये महरास्ता से शुरू ही थी सुवाश पालेकर जी कर जो मैंने नाम लिया जिनको बाद में सरकार ने पदम शीरी भ शुरू हुआ और आज पुरी दुनिया में उनाइटेड नेशन ने इसको एक क्लाइमेट रेजिलेंट अगरी कल्चे के रूप में माना है यानि आज इसकी जो असेप्टेंस है उनाइटेड नेशन एफेओ तक इसके असेप्टेंस हुई है तो दो तिन क्या कारा रहे कि उन्होंने इसको सिप्ट किया कि ये विधी ऐसी है जो किसान के आया बढ़ा सकती है और एक लाइमेट रेजिलेंट है ये विधी सत्र प्रश्यतक पानी की कमी को पानी की अवश्यक्ता को कम करती है क्योंकि इसमें दो संटेंस का प्रयोक उन्होंने किया कि किसी भी जड़ को पानी नहीं चाहिए और दूसरा किसी भी जड़ को खाद नहीं चाहिए तो इसलिए सत्र प्रश्यद पानी की कम पानी की वश्कता इसमें नहीं है इसमें हम खाद नहीं देते हैं जितना भी इंपुट बनता है जीवामरित है घंजीवामरित है यह जो ये कल्चर के रोप में काम करते हैं, एक जाक के रोप में जैसे दूद में हम थोड़ा दहीं डालते हैं, इसने कि कामी का इसे में किसी भी का Chung куда बोले, और सबसे बड़ी बात है छोटी मातना में डालते है तो इस लिए ये जो फसल है ये सूखे में भी खड़ी रहती है बार की स्थिती में भी कुछ स्थिती को कोई ये सेहन करने की कुशं़ता रखती है और कीट नाशकों कीटों के प्रती भी धीरे धीरे इसका रेजिस्टेंस परता जाता है डॉक्टर राजिश्वर सिक्टंडेल जी आप हमारे इस कारेकर में आये आपने हमें इतनी भत्तपुन जानकारी दी मैं चाहते हूं कि थोड़ा सा आप हमारे दर्शकों को सुक्ष्म सा एक संदेश दे मैं अपने सभी किसान सभी साथियों से निवेदन करना चाहूंगा कि हिमाचल परदेश की 3615 पंचायते हैं और आज 3615 पंचायतों में ही प्राकरती खेते का काम शुरू हो गया है आप अपने आसपास किसान ढूलिए प्राकरती खेती किसान कौन कर रहा है उसके खेत में जाइए उससे चर्चा करिए और निश्चित रूप से आपको लगेगा कि वो बिना कुछ डाले बजार से खेते हो सफलता पूर वो खेती कर रहा है और आपको प्रेरित करेगा ये मेरा आपसे निवेदन है और विश्व देले में भी आप आएंगे तो हम विश्व देले में भी आपको इसमें पूरा सहयो करेंगे और दिखाने की कोशिश करेंगे किसान देश की नीव है देश की नीव मजबूत होगी तो हमारा देश मजबूत होगा इसलिए हम सब का कतव्य बनता है कि हम जो है अपने किसान को मजबूत बनाए और देश को सब्वेट बनाए आशा करती हूँ आज का कारीकर्प अच्छा लगा होगा नमस्कार